नमस्कार मैं विनोध वाष्णव आप देख रहे हैं न्यूस 21 टीवी एवं पाजे चुनीज आज मौजूद हैं पलवल जिले के सेंट सी आर स्कूल अलीगड रोड पो इस्तित्थ है यहाँ पर आपको रेलेटी चेक कारकरम के दौरान देखाएंगे किस तरीके से यहाँ प उनका पूल रूप से पालन किया जा रहा है नहीं आप हमारे साथ सीधे तोर पर जुड़े रहें जो भी दिखाएंगा आपको लाइव कारकरम दिखाएंगे जुड़े रहे हैं हमारे साथ सीधे क्लास में जाने कम काम करेंगा अभी एक मड़ बिटा कौन सी कलास है बैट देए बैट देए कौन बच्चा बताएगा आप से स्कूल में पढ़ना ठीक है घर से पढ़ना ठीक है पताएगे कौन सा बच्चा बताएगा है कोई बच्चा बताने वाला कोई नहीं है आप बताएगे मेटा मास मीचे कर लीजे क्या नाम आपका खुशी जी बताइए स्कूल्स में पढ़ना ज्यादा बैटेने भी किसा भार जो डाउट्स है वो स्कूल्स में आके हमारी क्लियर हो जाते है चाहएद ऑनलाइन क्लासे पे जो हर स्टुडेंट है स्कूल्स में चाहिए कभी हमारे जो रहे बचाहिए और बच्चाइब बताइब आपका प Cry जो बताबहेए। बसक्व पढ़ना अच्छाए पताई बटा खड़ो देगी बताना चाहते हैं जी नाम देगे अपना शिवानी कोई इस ग्लास है और स्कूल करना मुझा है त्वेल्थ एक लास है और साइट से कॉमेंट स्कूल है यहां पर जो है ओनलाइन क्लासिस में हमारे नेटवर्क को चनेक्शन जो होता है वो बहुत अच्छा बच्चों यह बताईए डेली इसी तरीके से बैठते हो आप या आज बिठाएगे आपको ऐसा था नहीं कि आप लोगों कह दिए गए मीडिया वाले आएंगे तो आप इस तरीके से बोल देना कोई कैसी समस्या हो तो बताए एक फीज के लिए दवाब दूनी डा अपर हमने आपके सामने लाइप पूछा आपके सामने आपके लाइप से खेए तुर मिपा सकते हैं यह मयाँ कौण सी क्लास है पच्छों आप में से कौन सा बच्चा बतायगा कि श्कूल पड़ना ठीक है घर से बड़ना ठीक है बताईए कोई बतायगा जी अब बिते इक अचा अचारे होश्यार अचा बच्छ अपने सबसे पीछ बिठार अगेंगा नहीं है इस नहीं इपना नाम बताईएं आ में खुश्भू प्रणाइन थे और स्कूल सेंसिया बताईयो थे इंग इन स्कूल इस बड़ा तो चड़ी विकाज अट अंडर्स्टेंड हम घर से इतनी ची तरह नहीं समझा सकते जितना इतनी ची तरह स्कूल में टीचर्स हमें समझा सकते हैं और ओनलाइन क्लास में कुछ बच्चे ऐसे भी टीचर्स सब्सकीं होते हैं कि सबड़ी बच्च भरघ विश चरफ और बच्चछ बता हो हाई और बच्चर नहीं है अच्छा बच्चो यह बता ओड आप इसी तरीके से बटारे हैं आज बठाएगा आपको सथ सथ बताईएगा ऐसा तो नहीं कि आज आपको हमारी बज़े से बिठा दे गया हो वैसे को स्कूल वाले परिशान तो नहीं करते आपको अगर करते तो बता दीजेगा आप हमें चालिए ठीक है नाइध क्लास के बच्चे हैं और और किसी और दूसरी क्लास विजिट कर ले क्लास में तो हमने पूरा सपोर्ट किया है बच्चों के साथ लेकिन कुछ ऐसे पेरेंट्स है जिनके पास ऑनलाइन की सुविधा नहीं है और जो ऑनलाइन में पढ़ाई होती है उससे जो है कि क्लास टुफेस पढ़ाई में बहुत फरक होता है क्योंकि बच्चा उस आप जुड़े रहा है जो मैंने अब्सर्व किया है और दिकत तो ही है क्योंकि टेक्नोलजी पूरे हमारे रिमोट इरास में तो नहीं जा पोंची है यह एक अर्मनाइस के तरीके से तो नहीं हमें देखना है न हमें तो बच्चों को सापका देखना है तो इस वज़े से ज आर क्लास में विजिट करांगो और लाइब प्रोग्रम आपको दिखाएंगे जो भी कहा इन बच्चों ने कहा है जैसा भी होगा आपके सामने बात करेंगे बटा कौन से क्लास है बैट दे आप बैट दे कौन सा बच्चा बताएगा स्कूल के वज़ाए घर में पढ़ना कौन बच्चा बताएगा आप बताओगे बैट अच्छा है कि घर पे अच्छे से पढ़ाई नहीं होती और अच्छे से स्कूल के हिसाब से अच्छे से डाउट के लिए नहीं होते इस वज़ा से हमें स्कूल में पढ़ना अच्छा लगता है और बच्चा बच्चा को लग प्रफिश्ट करते हैं इसलिए हम स्कूल को प्रेफर करते हैं जावा बता दीजिए मैम कड़िए मैम की वज़े से नहीं करना है कुछ भी आप बता दीजिए आप हमें इसके लिए दवावत नहीं डालते आप लोगो को क्योंकि रेलेटी चैक कारेक्राम है लाइब प्रोग्रम आपका चल रहा है लाइब लोग देख रहे हैं इसको अगर कैसी को समस्था तो आप हमें बता सकते हैं स्कूल वाले कुछ नहीं कहेंगा अब से चलिए ठीक है सेंट्सी आर स्कूल के बच्चों ने बताया कि कैसी को समस्था नहीं करते हैं पढ़ाने पर ज्यादा ध्यान देते हैं जैसा कि हमने लाइब प्रोग्रम के दोरान पूछा है सब्सक्राइब दिखाया गया है इसमें कोई रिकॉर्डड कोई चीज नहीं होगी क्यों जायतर क्या अभीवाब का फोन हमारे पास आता है कि हमें स्कूल वाले परिसान करते हैं अब रियालिटी चाहिए का सिर्फ मतलब यहीं है कि जिससे की यह पता चल सके कि बच्चों स से किस तरीके से बात की गई हमारी और वो देखें अभीवाब को देखें जुड़े रहे हैं हमारे साथ अन्य स्कूलों के हम आपको दिखाएंगे और कैसी भी कोई समस्या किसी को हो तो सीधे तोर पर वहमें कॉल कर सकते हैं आपको नीचे डिस्प्ले में नमर दिखाई द कौई समय घृत कोई समझया नहीं है डी एक तो आप अपना परीचह दिजिये स्कूल के साथ कैसे जुड़े में स्कूल का जोग का सेंट सी में से कुट से सच्ट masa का सी अर्चे समशाइटी का तो ant2 लैवा इंडेन्ट कु team grammel कौनुम और मटे सबस्देन और आपकी परीशन से आपने करें नहीं हा देक्तार करना च्हाएं इस प्रिंस्टिती में जो के मिजड़ते रहे हैं उसके का वेच擊 और हमेसे हमें हमारा साथ दिया है अच्छा से आप लोगों को आ रही है स्कूल चलाने में इस कोरोना पीड़ में तो सबसे बड़ी समश्या तो रही है कि बच्चे स्कूल नहीं आ पाए हैं और ओनलाइन क्लासिस स्कूलों ने सो प्रोवाइड कराई हैं लेकिन अभीभावक फॉन का वश्तानी कर पाए बहुत अभीभावक ऐसे हैं जो ग्रामी नाचल में रहते हैं वहां पर नेटवर्क की बहुत समश्या रही है और कैयों के पास अगर एक फॉन भी है और बच्चे दो या तीन पढ़ रहे हैं तो ऐसी सितिती में हर बच्चे को जब ऑनलाइन क् अगर्णा अगर्णाध करें का रहे हैं जो जो गाइडलाइन हमें जारी की गई है उनको अनुसारी हम भिड्याले कर रहे हैं जैसे कि गेट पर हम सेनिटाइज करके बच्चे को एंदर आने देते हैं सोचल दिस्टेंसिंग मास्क्राइब ऑर आल बच्चों को बैठरी की पर दो सब्सक्राइब करें किस तरीके से बढ़ाते हैं एक बेंच पर बच्चे को बिठा करके सिक्षा दी जा रही है अच्छा आप प्रधान भी है स्कूल एक सवाल आप से खटके बात करेंगे और साहिद उसकता हमारी बात से सहमत ना हो क्यों को प्रधान है क्या ही स्कूल कि सरकार की जो गाइडलाइन है उनी के हिसाब से कख्षा बुलाई जाएं लेकिन कई बर जैसे आप कह रहे हैं हमें ऐसा पता लगाया तो विधे अपने साथियों को हमने बताया है तो समझाया है और उनसे कहा है कि कख्षा सरफ जहां तक सरकार ने अनुमती दिया हों तक ह करोना का संकत्थ देश से लगभु टलसा गया है पिर तेदिन अगर हम आल ओवर इंडिया देखें तो बहुत ही कम बच्ट पेसेंट्स आ रहे हैं करोना के दूसरा पलवल जिले का गरम देखें तो पलवल जिले में कई दिन तो ऐसा भी रहा है कि एक भी पेसेंट करोना का सा कि जो भैथा या हम कहें करोना संक्रमन का जो प्रिस्तिती थी वह बहुत सकारात्मक्सी होती जा रही है अभी भावक्तों से हमेरे अपील यही है कि जो बच्चे स्कूल नहीं आप आ रहे हैं सरकारी आदिसों के साब सी उन्हें घर पर ऑनलाइन कक्षाएं से काम कराने की क अगली क्लास की पढ़ाई ठीक प्रसे कर सब्सक्राइब हैं सेंट सी आर सीनर सेकंडरी स्कूल अलीगर रोड पलवल के संचालक हैं स्री सत्वीर पटल जी उनसे विस्तार से हमने आपको बात कराई यह और स्कूल एसुजन के प्रधान भी हैं हमने वेवागी से सीधे सीध हैं हम उनके साथ नहीं हैं बाकी आप सभी इस कारेकरम से सहमात आतों किरपया यह प्रोग्रम से रजू करें धन्यवाद और मैं चांगो इनके विल्डिंग और बाहर से बोर्ट दिखाए प्रिझा आतके वा-प्रणाश कारेकर गाम किरपयार यह मझत तून से संहाँ है रचन के बादाए झाल झाल पो जोँ कि एच को अचछ को बार दोग्या कर दोग दो दो जार रेंगर जोग है कर दोगल